नमस्कार दोस्तों, Uttarakhand Life में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त Mahesh Prakash और आज हम बात करने जा रहे हैं जयानंद भारती जी की।
जयानंद भारती जी का जन्म 17 अक्टूबर 1881 में ग्राम हरकंडे, जिला पौड़ी गढ़वाल में हुआ। 1911 में आप आर्य समाज से जुड़े, उसकी दीक्षा ग्रहण की और समाज में फैली कुप्रथाएं जैसे छुआछूत, अंधविश्वास के खिलाफ संघर्ष शुरू किया और यहीं से आपको जयानंद आर्य पथिक के नाम से भी संबोधित किया जाने लगा। आप 1914 में ब्रिटिश सेना में शामिल हुए और जर्मन के खिलाफ युद्ध में भाग लिया और 1920 में वापस भारत लौटकर स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़ गए। आपने जिन मुख्य आंदोलनों में अपनी भूमिका निभाई उसमें सर्वप्रथम है डोला पालकी आंदोलन, जिसके लिए आपने लगभग 20 वर्षों तक संघर्ष किया। उस समय दूल्हा दुल्हन के लिए डोला पालकी का इस्तेमाल होता था, जिसमें केवल उच्च जाति के लोग बैठ सकते थे। जो शिल्पकार पालकी उठाते थे उन्हें ही डोला पालकी में बैठने की मनाही थी और छोटी जाति वाले दूल्हा दुल्हनों को पैदल ही जाना पड़ता था। आपके इस आंदोलन को ही डोला पालकी आंदोलन के नाम से जाना जाता है। इस प्रथा के खिलाफ आपने उच्च न्यायालय में लड़ाई लड़ी और उसमें आपको जीत मिली। राज्य के पहले जागर महाविद्यालय की स्थापना श्रीनगर में आपके द्वारा की गई। आपके पिता स्वयं एक जागरी रहे। 28 अगस्त 1930 में आपने राजकीय विद्यालय जहरी खाल की इमारत में तिरंगा झंडा फहराकर ब्रिटिश शासन के खिलाफ आवाज उठाई और जबरदस्त भाषण देते हुए छात्रों को आंदोलन हेतु प्रेरित किया। आपका ऐतिहासिक पौड़ी कांड 6 सितंबर 1932 में संयुक्त प्रांत के गवर्नर मैल्कम हैरी पौड़ी में आए, तब आपने काले झंडे दिखाते हुए उनका विरोध किया और अपना झंडा फहराते हुए नारे लगाए, Malcolm Harry go back, Bharat माता की जय। इन आंदोलनों के चलते आपको कई बार जेल जाना पड़ा। 9 सितंबर उन्नीस सौ बावन में आपने अपने ही गांव में अंतिम सांस ली।
तो यह था एक संक्षिप्त परिचय जयानंद भारती जी का। ऐसी महान विभूतियों को हमारा कोटि-कोटि नमन। फिर मुलाकात होगी एक नई शख्सियत के साथ। धन्यवाद।